घर बनाते समय केवल ये तीन गलतियां वास्तू के अनुशार कभी मत करना अगर ये तीन गलतियां आपने नहीं की तो विश्वास्वानिये आपके जीवन में कभी भी कोई भी परिशानी नहीं आएगी आपके उपर संकट नहीं आएगा धन की कमी नहीं होगी रोजगार व्यापार में तरक्की होगी रोग नहीं होगा परिवार में सुख सांती बनी रहेगी और बहुत ही ऐसो आराम से आप अपनी जिन्दगी व्यतीत करेंगे वो कौन से तीन बड़े कारे हैं जो नया घर बनाते समय या किसी भी फ्लैट को लेते समय आपको बहुत ज़ादा ध्यान रखने की जरूरत होती है सबसे पहला जब भी आप अपने लिए घर बनाएं या फिर घर करीदें तो इस बात का जरूर ध्यान रखें कि आपका घर हमेशा पूर्व या पिर उत्तर मुख का ही होना चाहिए कभी भी दक्चण मुखी घर ना लें क्योंकि दक्चण मुख की घर में अक्षर परिशानिया आती हैं तो पूर्व मुखी या उत्तर मुखी घर ही आपको लेना है या बनाना है दूसरी बात घर बनाते समय अपने घर के अंदर टॉइलेट का स्थान दक्चण पस्चिम अर्थात दक्चण दिशा या पस्चिम दिशा की तरफ ही रखना है बिलकुल नईरित्य कौन में नहीं करना है या तो कुछ दक्चण की तरफ हो या फिर कुछ पश्चिम की तरफ हो उसी के साथ साथ अपने घर के ब्रह्म इस्थान अर्थात विल्कुल सेंटर वाले इस्थान पर बहुत जादा भारी सामान बीम पिलर या फिर बहुत जादा बजन नहीं देना है तीसरी बात आपके घर की भूमी का ढलान हमेशा पूर्व इसान या उत्तर की तरफ ही होना चाहिए आपके घर की बाउंटरी बॉल जो है वह दक्चन पश्चिम से उची होनी चाहिए उत्तर पूर्व से नीची होनी चाहिए अर्तात घर के छट का ढलान भूमी का ढलान पूर्व या उत्तर दिशा की तरफ ही होना चाहिए अगर ये तीन बातें ये तीनों बातें अगर आपने अच्छे से ध्यान रख कर अपने घर का निर्मान कराया तो विश्वास कीजिए कि आपके जीवन में वास्तु से संबंदित कोई भी परिशानी कभी नहीं आने वाली है आशा करता हूँ इस वीडियो को देखकर आप समझ गए होंगे और वास्तु के विशे मैं अधिक जानकारी चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिये गए नंबर पर कॉंटेक्ट करके मुझसे संपर्क कर सकते हैं जै महाकाल अर्यर महादेव